So, Hello दोस्तो, Welcome back to my channel तो दोस्तो, Realme 8 5G स्मार्टफोन के अंदर एक नया सॉफ्ट्वेर अपडेट को कमपनी ने ओफिसल तरीके से रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है तो आज के इस वीडियो में Realme 8 5G स्मार्टफोन में ये जो नया अपडेट आया है और अपडेट के बाद आपके स्मार्टफोन में क्या कुछ चेंजेस देखनी को मिलेगा साथी आपके डिबाइज में Android 12 बेस्ट Realme UI 3.0 का Early Access Beta वर्जन कब तक देखनी को मिल जाएगा सभी के बारे में आगे वीडियो में बात करने वाला हूँ तो वीडियो में एंट तक बने रहे तो दोस्तो Realme 8 5G इस स्मार्टफोन के अंदर वर्जन A.13 का एक नया सॉफ्टवेर अपडेट कंपनी ने रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है अब दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस अपडेट का साइज क्या होने वाला है और इसे हम लोग अपने स्मार्टफोन में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं तो इस अपडेट का साइज आपको 300 MB के आसपास देखनी को मिल जाएगा ऐब बात करते हैं इस अपडेट को अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल कैसे करें तो राकि अगर आपक इस स्मार्टफोन के सेटिंग्स के आपडेट के जाना नहीं हो राए तो 6-10 दिनों के बीच ये अपडेट आपको 100 हो जाएगा अब दोस्तो इस new software update के बाद आपके smartphone में क्या कुछ changes देखनी को मिलेगा इसके बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले तो इस smartphone में 2022 के January के मंद का latest security patch दिया जाएगा साथी performance को यहाँ पर increase किया गया है साथी context में जब हम कुछ search करते हैं तो इसमें कुछ issue आ रहा था इसे इस update के जरी यह fix किया गया है और वी कुछ छोटे छोटे issue जो आ रहे थे उसे यहाँ पे solve किया गया है और दोस्तो फाइनली अब बात कर लेते हैं कि Realme 8 5G smartphone के अंदर हमें Android 12 best Realme UI 3.0 का early access beta version कब तक देखने को मिलेगा तो company ने इसके बारे में बताया है कि quarter 2 यानि कि April में and June के अंदर Android 12 best Realme UI 3.0 का latest update हमें Realme 8 5G smartphone में देखने को मिल जाएगा बाकी दोस्तो आप चाहे तो मुझे Twitter और Instagram दोनों में फॉलो कर सकते हैं और description में आपको link देखने को मिल जाएगा बाकी मैं मिलता आपसे किसी और वीडियो में तब तक के लिए जै हिन वंदे मातरम